Hey guys, welcome back to my YouTube channel. तो आज हम King of Manifestation series को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो जैसे कि हमने प्रीवियस एपिसोड में देखा था, वो टेल्समैन उन दोनों के सामने आ जाते हैं। चिंगर सोच रही होती है जो भी टॉक्सिन्स थे मेरी बॉडी में फैले हुए वो जा रहे हैं, क्या ये इफेक्ट है वाले टेल्समैन का? उसका ओपोनेंट भी बोल रहा होता है शुक्रिया मेंटर। तो एपिसोड नंबर थर्टी सेवन की स्टार्टिंग होती है। चिंगर सोच रही होती है कि वायलेट वाइब्रेंस मेंटर ने मुझे चूज किया, पर मैं तो बड़ी मुश्किल से टिक पाई इस बैटल में वांग हीजू के अगेंस्ट में। वेल चलो मुझे वायलेट टेल्समैन मिल तो गया आफ्टर ऑल। वो शुक्रिया बोल देती है मेंटर को। तभी जाको और बाकियों को गोल्डन टेल्समैन मिल जाते हैं। जाको बोल रहा होता है क्या मुझे, मतलब मैं गलत चीजें देख रहा हूँ, मैं तो ये सोच रहा हूँ कि मुझे गोल्ड टेल्समैन दिख रहे हैं। फिर वो हैरानी से बोलता है गोल्ड टेल्समैन मिल गया हमें, ऐसा लग रहा है कि हमारा काम कुछ मेंटर्स को अच्छा लगा, मार खाना सही था मतलब पूरी सिचुएशन में। यहाँ पे हमें फिर फॉरेस्ट का सीन दिखाया जाता है। बाइडा वहाँ पे बैठी होती है, उसे पर्पल टेल्समैन मिल जाता है। वो बोल रही होती है शुक्रिया मेंटर। उस पे मियर का नाम लिखा होता है। वो सोच रही होती है मेंटर मियर, मेंटर मियर ही वो टीचर है जो मैं चाहती थी, क्योंकि हमारे पास विंड रेजोनेंसेस है दोनों के पास, अगर ऐसी बात तो मैं जल्दी से ग्रो कर पाऊंगी। वो फिर रानी से देखते हुए बोलती क्या वायलेट टेल्समैन, क्या इसके पास भी? यूलांग के सामने भी वायलेट टेल्समैन होता है। वो बोल रहा होता है क्या? वो उसे पकड़ लेते और बोलते है मेरा है, मैं नहीं दूंगा इसे। वो छुपा रहा होता है बाइडाओ से उसे। बाइडाओ बोलती है कि तुम्हारे पास ही आया, कोई भी इसे छीनेगा नहीं तुमसे। यूलांग बोल रहा होता है मेरे लिए वायलेट वाइब्रेंस मेंटर ने मुझे चूज किया और इसके ऊपर मियर लिखा हुआ है, अब ये मियर कौन है? बाइडाओ बोलती है क्या मेंटर मियर ने तुम्हें भी चूज किया? यूलांग बोलता है क्या तुम्हें भी, इसका मतलब हमारे पास सेम ही टीचर है। ओ देखने से तुम्हारे टेल्समैन सेम सेम ही है। बाइडाओ सोच रही होती है कि मैं इस इंसान के साथ क्लासमेट होंगी अब नेक्स्ट कुछ सालों के लिए, क्या ये अब कुछ ज्यादा लेट हो जाएगा मेरे लिए मेंटर चेंज करना? यूलांग बोल रहा होता है मैंने सुना है कि जो वायलेट वाइब्रेंस मेंटर होते हैं उसे तीन ही स्टूडेंट्स को लेते हैं, प्लीज फ्यूचर में मेरा ध्यान रखना। मैं ये सोच रहा हूँ क्या तुम मुझे इंट्रोड्यूस कर सकते हो बाय मैंग मैंग के साथ? बाइडाओ बोलते है गुस्से से कि एक और तुम वर्ड अगर बोल दोगे ना तो मैं तुम्हें यहाँ पे खत्म कर दूंगी। यूलांग जल्दी से पीछे की तरफ भागता है डर के मारे। बाइडाओ सोच रही होती है बेशर्म सा इंसान मेरा साथी होगा, क्या गंदी किस्मत है मेरी। फिर ऐसे मास्टर चूज कर रहे होते हैं स्टूडेंट्स को, जैसे जैसे रिजल्ट मिल रहा होता है उन्हें इसी के साथ में ही स्पेशियल फ्लक्चुएशन स्टार्ट हो जाती है और स्टूडेंट वहां से गायब होने लग पड़ते हैं फॉरेस्ट से। वाइस प्रिंसिपल सूजन बोल रही होती है कि टीचर्स को चूज करने की प्रोसेस खत्म होती है, सभी को कॉन्ग्रेचुलेशंस और आज से तुम ऑफिशियली स्टूडेंट्स हो हमारे होली स्टार कॉलेज के। यहाँ पे तुम स्ट्रॉन्ग बनोगे, सेम टाइम पे तुम असलियत जानोगे इस वर्ल्ड की। जिन स्टूडेंट्स के पास सिल्वर और गोल्ड टेल्समैन है वो अपने मास्टर्स के पास जा सकते हैं। मैं उन पंद्रह स्टूडेंट को भी कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहती हूँ जो हमारे वायलेट वाइब्रेंस मेंटर्स के अप्रूवल को जीतते हैं। नेक्स्ट मैं स्टूडेंट की लिस्ट को अनाउंस कर देती हूँ जिन्हें वायलेट टेल्समैन मिले हैं। तभी हमें लिस्ट दिखाई देती है स्टूडेंट्स की जिन्हें वायलेट वाइब्रेंस मेंटर ने चूज किया होता है। मेंटर चाओशांग के पास क्विनजुलू, लू चिंगर और युनयू होती है। मेंटर शनजिन जाओ के साथ वांग ही जू, ड्यूज बाइजवान और की लुओजी होते हैं। मेंटर जी चान के पास लीलुओ, जिनफू, बाई मैंग मैंग होती है। मेंटर मियर के पास बाई डाओ, क्यू लियो और यूलांग होते हैं। मेंटर चूजी के पास इलीशा, क्वानी और सी क्यूंग लिंग होते हैं। लीलो सोच रहा होता है बाई मैंग और मेरा सेम ही टीचर है। किनफू जो कि सेवन्थ रैंक पे था, जिसके पास शैडो रेजोनेंस थी, वो भी मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि यूलांग को भी वायलेट वाइब्रेंस मेंटर चूज करेगा। यूलांग सोच रहा होता है कि वो बेवकूफ लीलुओ वो कैसे सेम ग्रुप में पहुंच गया बाई मैंग मैंग की तरह। अगर उसे लीलुओ के अच्छे लुक्स की आदत पड़ जाएगी तो तो मैं कुछ कर ही नहीं पाऊंगा उस लड़की के सामने। चिंगर सोच रही होती है कि बुरी बात है कि मेरा और लीलुओ का मेंटर सेम नहीं है। बाई मैंग मैंग भी सुंदर है, उसके लुक्स काफी ज्यादा किलर थे काफी ज्यादा लोगों के लिए। वो जो मार्शल स्कूल का बच्चा होता है वो सोच रहा था लियो क्यूंगर, ये न्यू, ये ऑब्वियसली लड़कियों के नाम है, दो लड़की मेरे ग्रुप में कैसे आ गई, क्या मेरे को टारगेट किया जा रहा है। वो जो ग्रीन हेयर वाली लड़की होती है वो बोल रही होती है कि लीलू ने किया क्या, मेंटर जी चान ने उसे कैसे चूज किया। एक इंसान बोल रहा होता है कि पांच ग्रुप्स में, दूसरा बोल रहा होता है कि स्ट्रॉन्गेस्ट जो ओवरऑल मेंटर है वो शेंजिन जाओ का ग्रुप होगा क्योंकि वो लिस्ट में हाई पे है। मेंटर चूजी का ग्रुप वो भी स्ट्रॉन्ग ही लग रहा है। और अब ये यूलांग कौन है, मैंने तो इसका नाम ही कभी नहीं सुना। लिंकिंग बोल रही होती है कि लीलू को मास्टर जी चान ने चूज कर लिया। क्योंकि सोच रही होती है कि मेंटर जी चान बेस्ट चॉइस है मेरे लिए, मतलब थी मेरे टाइम पे, पर वो वाटर रेजोनेंस कल्टीवेटर थी, उसे सैनजिन जाओ भी ज़्यादा पसंद नहीं था। अब इस तरीके से सैनजिन जाओ का जो डर होगा लीलू के लिए वो खत्म हो जाएगा। फिर ऐसे अनाउंसमेंट होती है कि सभी अब तुम फ्यूचर में अपना बेस्ट दिखाना, ये पॉसिबल है कि वायलेट वाइब्रेंस मेंटर स्लॉट्स खाली कर दे, लाइक तुम फ्यूचर में उनके स्टूडेंट्स बन सकते हो। होली स्टार कॉलेज में हम किसी भी स्टार को नीचे नहीं गिरने देते हैं। रास्ता काफ़ी ज़्यादा लंबा है तुम्हारे लिए, काफ़ी सारे चेंजेस हो सकती हैं, ये सिर्फ स्टार्टिंग ही है। हम देखना चाहते हैं कि फ्यूचर में क्या होगा। जो मास्टर्स को चूज करने की प्रोसेस थी वो यही ऑफिशियली खत्म होती है। अब जो जिंदगी है होली स्टार कॉलेज में तुम्हारी वो शुरू होती है। वाइस प्रिंसिपल ऐसे बोल रही होती है एल्डेस्ट प्रिंसेस को कि तुम्हारे आने से वेल हमें अच्छा लगा। प्रिंसेस बोल रही होती है वाइस प्रिंसिपल तुम्हारे वर्ड्स को ज़्यादा काइंड है, मैं भी यहाँ पे स्टूडेंट ही हूँ अभी। एम्परर बोल रहा होता है कि होली स्टार कॉलेज ऐसे देखने से कुछ ज़्यादा ही फन लग रहा है, क्या मैं भी यहाँ पे कल्टीवेट करने के लिए आ सकता हूँ। सुजन बोलती है कि होली स्टार कॉलेज के डोर्स हमेशा ओपन रहेंगी जिनके पास स्ट्रेंथ है और स्टेटस से वेल कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, पर उस टाइम पे तुम्हें अपनी आइडेंटिटी को छुपा के आना पड़ेगा कॉलेज के अंदर। तो प्रिंसेस एम्परर के सर के ऊपर हाथ रख देती है और बोल रही होती है पर इसकी बॉडी कुछ ज़्यादा ही कमज़ोर है, इसे दवाई की ज़रूरत पड़ती है डेली। इतने ज़्यादा सालों में हमने जिया किंगडम में हर जगह पे सर्च किया पर कोई भी इसे हील नहीं कर पाया। सुजन बोल रही होती है मुझे डर है कि जो ड्यूक लेवल मास्टर्स है जिनके पास वाटर, वुड और लाइट रेजोनेंस है वो ही किंग की इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं, पर ये मुश्किल है ऐसे इंसान को फाइंड करना जिनके पास दोनों रेजोनेंसेज हो। पर बात वही है ना कि ऐसा पर्सन भी शायद पूरे तरीके से इस प्रॉब्लम को ठीक ना कर पाए। शायद हमें किंग कल्टीवेटर की ज़रूरत है जिसके पास तीन रेजोनेंसेज हो।
एल्डेस्ट प्रिंसेस सोच रही होती है कि ये तो बेसिकली इम्पॉसिबल है। तभी वो जो इंसान होता है वो बोलता है कि डरो मत, हम डेफिनेटली किसी न किसी को फाइंड कर ही लेंगे। एम्परर बोल रहा होता है कि लीलू के पास सेकंड रेजोनेंस वुड रेजोनेंस नहीं है, क्या इसका मतलब जब वो ड्यूक बन जाएगा तो हमारे पास चांस होगा, है ना? सूजन बोलती है कि अगर लॉजिकली बोले तो हाँ, पर ये पता नहीं कि कितना ज़्यादा इसे टाइम लग जाएगा ड्यूक स्टेज पे पहुंचने के लिए, और ऊपर से रेजोनेंस एफिनिटी किस्मत के ऊपर होती है, कोई गारंटी नहीं है कि उसके पास लाइट रेजोनेंस मिलेगी, मतलब गारंटी नहीं कि होगी इसके पास। एल्डेस्ट प्रिंसेस बोलती है पर अभी भी चांस है। इंसान बोलता है कि हाँ अभी के लिए आंखें बाहर ही रखते हैं सिचुएशन से, क्योंकि हम ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं ताकि हम बाद में ज़्यादा डिसअपॉइंटेड ना हो जाएं। फिर ऐसे उन्होंने कुछ देर बात की और वो वहाँ से चल पड़े। और इंसान होता है वो जाते हुए लीलू की तरफ देख रहा होता है। फिर ऐसे लिंकिंग और क्यूंगर लीलू के पास पहुंचते हैं। लिंकिंग बोल रहे होते हैं कंग्रेचुलेशंस, अब तुमने मतलब पहुंच ही गए तुम जैसे तैसे, और तुमने मेंटर भी चूज कर लिया। लीलू बोल रहा होता है मैं ज़्यादा पॉपुलर नहीं होना चाहता हूँ, ड्यूस बर्जन खुद गिरा और उसने मेरे को फेमस करा दिया, अच्छी बात है मेरे लिए। क्यूंगर बोल रही होती ठीक है काफ़ी है, इतना बुरा नहीं है कि तुम मेंटर जीचान के स्टूडेंट बन गए हो, ये अच्छा रिजल्ट है, पर ज़्यादा हवा में मत उड़ना, वो रुकेगा नहीं। लीलू बोल रहा था शेनजिन जाओ वायलेट वाइब्रेंस मास्टर है और ड्यूक लेवल एक्सपर्ट है, उसके रडार के अंदर आना अच्छी चीज़ नहीं है, पर फिर भी ड्यूक लेवल एक्सपर्ट्स को भी होली स्टार कॉलेज के रूल्स को फॉलो करना पड़ता है। अगर मैं ध्यान दूंगा और काफ़ी चीज़ें ख़राब नहीं करूंगा और जी चान मेंटर के साथ रहूंगा तो शेनजिन जाओ कुछ नहीं कर पाएगा मेरे साथ। तभी कुछ लोग आगे से आ रहे होते हैं, एक लड़की बोलती है कि ये कौन है लोग, क्या ये स्टूडेंट है? एक इंसान आ रहा होता है, दूसरा बोलता है मैं तुम्हें बताता हूँ, ये सारे फोर स्टार होल स्टूडेंट्स हैं। जो पहला है वो रीजेंट का बेटा है गोंग शेनजुन। वह रीजेंट वही जो हमें इंसान दिखाई दे रहा होता है एम्परर के साथ। वो इंसान बोल रहा होता है कि ये सात एस्ट्रल पिलर्स में से एक है और उन पिलर्स में से भी ये सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। ऐसा बोला जा सकता है कि इसे स्ट्रॉन्गेस्ट स्टूडेंट मान सकते हैं होली स्टार कॉलेज में। लीलू सोच रहा होता है, मतलब बोलता है कि ये तो हमारी तरफ आ रहा है पर मैं इसे जानता ही नहीं हूँ, एक ही पॉसिबिलिटी हो सकती है। लिंकिंग बोलती है कि तुमने सही गेस किया लीलू, तुम्हारा सबसे बड़ा राइवल यहाँ पे आ चुका है। गोंग आके बोलता है कि जियांग क्यूंगर, मैं cultivation में खो गया था और मैंने आज के दिन को मिस कर लिया, पर मैंने सुना कि लीलू ने अच्छे तरीके से परफॉर्म किया और मास्टर जीचान ने इसे चूज कर लिया है। मैं सिंसियरली कॉन्ग्रेचुलेशन देता हूँ तुम्हें तुम्हारी परफॉर्मेंस के लिए लीलू। लीलू बोल रहा था शुक्रिया, मैं लकी था कि मेंटर जीचान ने मुझे चूज कर लिया। क्यूंगर बोल रही होती है कि ये सिर्फ नए बच्चों की चूजिंग थी, सीनियर गोंग तुमको ज्यादा इसे प्रेज कर रही हो। गोंग बोलते क्यूंगर्स तुम्हारे स्टैंडर्ड को ज्यादा हाई है, सभी के पास नेचुरल नाइन्थ ग्रेड रेजोनेंस नहीं होती है, तुम्हारे टाइम पे वायलेट वाइब्रेंस मेंटर तो आपस में फाइट कर रहे थे तुम्हें चूज करने के लिए। लीलू सोच रहा होता है कि सीनियर के बात करने का तरीका और जो ओरा ये रिलीज कर रहा है वो बहुत ज्यादा अच्छा है। तभी होंग लियान वहां पे आ जाती है और बोलती है कि गोंग शनजुन तुम जियांग क्यूंगर के फियांसे को ज़्यादा अंडर एस्टिमेट मत करो। Dual resonance ninth grade resonance की तरह रेयर होते हैं। क्योंगर बोल रही होती है कि ड्यूज होंगलियान, मुझे याद है कि मैंने तुम्हें स्टार्टिंग में डिफीट कर दिया था जब हम हमें चूज कर रहे थे मेंटर। होंगलियान बोल रही होती है कि तुम्हारी इतनी हिम्मत। गोंग बोलता है होंगलियान न्यू कमर्स अभी अभी आए हैं, एक चीज तो करो हमारे लिए प्लीज, यहाँ पे फाइट मत करना। होंगलियान बोलती है कि अगर सीनियर गोंग बोल रहे हैं ऐसा तो मैं भूल जाती हूँ। फिर ऐसे थोड़ी सी बात के बाद जियांग क्यूंगर, यान लिंगक्विंग और लीलू दोनों अपने अपने मतलब तीनों अपने अपने रास्ते चले गए। ड्यूज होंगलियान भी चले गए ड्यूज बाइजुआन के साथ गुस्से में। बस गोंगी वहाँ पे खड़ा रह जाता है और सोच रहा होता है डुअल रेजोनेंस ये जो लूलान है उसका यंग लॉर्ड है, जरा भी कॉमन नहीं है जैसे इसके रूमर्स फैल रहे थे। दूसरा इंसान होता है वो बोलता है your highness, तुम कुछ ज़्यादा चीज़ें कर रहे हो जियांग क्यूंगर के लिए, तुम काफ़ी हो, तुम बहुत ज़्यादा अच्छे हो, तुम्हारे पास तरीके भी जिससे तुम लीलू को मना सकते हो एंगेजमेंट को तोड़ने के लिए। गोंग बोल रहा होता है कि तुम गलत सोच रहे हो, जियांग क्यूंगर एंगेजमेंट से बंधी हुई नहीं है, जो मैं चीज़ चाहता हूँ वो जियांग क्यूंगर का दिल है। उस तरह की लड़की के लिए हम चीज़ें ऐसे जल्दबाजी से नहीं कर सकते हैं। मैं सिर्फ टाइम का इंतज़ार कर सकता हूँ और अपने चांस का इंतज़ार कर सकता हूँ। और ये बात लीलू की, अगर ऐसा हो सके तो मैं उसकी साइड में रहना चाहता हूँ, लीलू के क्लोज में रहूँगा तो उसी तरीके से मैं जियांग क्यूंगर के क्लोज में आ पाऊंगा। सो गाइस ये एपिसोड इतना था, अगर आपको नेक्स्ट देखना तो वेट करो, तब तक मिलते हैं आपसे कुछ दिनों में। बाय।